सब्सक्राइब करें पाँज वजे थोड़ा या लेट होगे बहुत टाइम पर बाद आज लाइव होए हैं आज लाइव होँए हैं अस्ट्रेलिया जो नेक्स्ट इन्टेक आ रहा है जुलाई और रिगार्डिंग आप डिस्कस करांगे चेंजेस आ रही हैं कि जीटी ज प्रॉब्लम सा रही हैं स्टूडेंटनों ते किद्धा अस्ट्रेलिया अगले इंटेक वेच जाके पड़ाई किती जा सकती है किड़े किड़े पॉइंट्स है जो नोड किते जान जीदे नाल थोड़ी जीटी वधिया त्रीके नाल निकल ले क्लियर होए ते वीजा सोखा लेया जावे पहला था दोजार वी मार्च वेच जिदो लॉगडाउन हो या सी गया उस्तो बाद अस्ट्रेलिया पंदरा दसंबर दोजार रिकी नो रियोपन होया उस्ते टाइम च बहुत लोग का ने अस्ट्रेलिया दे वीजे अपलाई भी की थे कईया ने नहीं अपलाई की थे इसे तरह अस्ट्रेलिया अंबेस्टी ते कॉलेज युनिवर्स्टी ने कुछ जो युनिवर्स्टी कॉलेज ने चेकिंग की थी बहुत त्रीके नाड़ स्टीम लाइन कीता अपना परसेस ते मेजर पंजाब ते हरे आने तो जाने की नौर आगपक पॉने दो साल बाद अस्ट्रेलिया ओपन होया सीगा सारे मेजरी बड़े विजय दका स्ट्रेलिया बड़ा लिणेट होगा का गफ यहां दे कफे विजय आऊंगे Ale compr बट किते ना किते होया उस दे बहुत ही ओल्ट जिन्ना का अस्ट्रेलिया ने लिनियेट वन होया होया सीगा 2000 वी तो पहला यानि कि अगर किसे हायर एजुकेशन जो फाइल लाई ये थे वीजा आटो ग्राउंड आ रहे सीगे अज ओही टाइम लाग पाग दो तो टाइमी ने लाग रहे है ओस टीज नूँ तो उस दे वेच मेजर कारण है जो अजेंट्स वलों कितियां गियां गल्तियां यानि कि उनना फ्रॉड किता गया अंबैसी तो कुछ लकोया गया बच्चेयां दे फ्यूचर ना खेड़या गय सब कुछ चेक किता मेजर फंडा दे नाम ते जाली फंड लागाए गए जाली डॉक्मेंट लागाए गए तो उसी पिष्चे जे एडवर्टाइजमेंट देखियां होनी है दोहजार वी इकीच वी अस्ट्रेलिया जाओ दोहजार अठारा पास आउट यां सतारा पास आउ सो बहुत कंसल्टर ने जिदो फाइला लाई हैं कहीं दे लगए होए वीजे कैंसल होए कई एरपोर्ट तो वापस आई बच्चेया नों दस्या नहीं गया वी तेरी फाइल्ज की लाया है जाली डॉक्मेंट अपने कोडों बनाके लगाए गए फांड जाली बनाके आज भी अस्टेलिया होनता बाण्द हो गया लागबाग बट उस दे ओल्ट वे उन्हा जंटाली बांद हो गया जो ए फ्रोड लेंड काम कर दे जाली डॉक्मेंट आते जाली फंडिंग दे नाम ते पैसे कठे कर दे आ लिए बिलकुल बांद हो गया है बट तुसीं किसे कंसल्टन नू देखोंगे अजे भी अस्ट्रेलिया दे वीजे आ रहे है यह में ओंग ग्लोबल दे वीजे आ रहे है आज भी साथे पांच वीजा आये है तुसी आके किसे भी ब्रांच देख सकते हो पिट इस अस्ट्रेलिया नू समझन दी लोड है 2000 वी पास किते भी अड्मीशन मेलनी अखी होगी है तो अगर 2000 वी पास आउट स्टूडंट है तो पहला एक वर जरूर सोचन वी ओना दा वीजा रिफ्यूज नालानों पैसे दी वी वदा नुकसान हो सकता है तो अगर तुसी 2021 हो एकी पास आउट प्लस टू मैं प्लस टूरी गाल कर र तो अनुन बहुत मुश्किल्स आउएगी वीजा रिफ्यूजल्स हो सकते है क्योंकि अगर आपा 2000 वी तो पहला दी गाल करिए अस्टेलिया किसे ने जो चंगी तरह ने देख्या है अस्टेलिया सिर्फ मैक्सिमम तो मैक्सिमम एक साल दे गैप नाल स्टडी गैप नाल प् नहीं किती इसलिए होन अपने मार्च वेच्च पूरे इंडिया वेच्च दो प्लस टू दे एक्जाम हो जान्दे है सो लगबग दो साल हो गया प्लस टू किती नूं किसे कोले कोई अडमीशन नहीं कुछ नहीं है वी तो बाद सो उनना स्टूडन ली होन अस्टेलिया जा है उनना हजेवी चांसिस है बट जो नवा अडमीशन लेना चौंदे है उनना ली बहुत अखा है अस्टेलिया जाना इस टाइम अगर तुसी ग्रेजुएशन कीती है ता तो अटे तुसी पांच तो साथ साल दी गैप दी जस्टिफिकेशन जैनून दिनने हो ता तुसी अ पूरा हो सकता है तो अगर तुसी अजन्टा दी आड़ देख रहे हो कुछ अजन्टा जे भी एड़ कर रहे हैं वी दो जार वी उननी या अठारा पास आउट प्लस टू आले वी जा सकते हैं बट प्राबलम तुसी रिजल्ट तो बात देखोंगे वी तो ड़की नुकसान हो या तो ड़की टाइम वेस्ट हो या सो इना चीज़ा नु समझो थे दोजार वी तो पहला दे पास आउट हो या दोजार वी पास आउट हो अस्ट्रेलिया दा वीजा ना अपलाई करो अगर मेजर कोई तो ड़कोले सरक्म्सांसिंस होगे जी मेडिकल इशू है या तोड अगर तो अड़ी अदे तक तुसी यह सोच रहे हो भी अड़मीशन करवाई है होन अपना दोजार वी तो बाद अपलाई कर दे हां होन टाइम तो ड़की निकल चुकिया है सो मेन चीज जो मैं कहना चूंदा है वी दोजार वी पास आउट ली बांदो गया एस्ट्रेलिया आफ्टर प्लस टू दोजार एकी पास आउट ली वी लास्ट मोग का है जुलाई इंटेक दा क्योंकि उस तो बाद उनना ली भी मुश्किलां खड़ियां हो जानी है क्योंकि दोजार वाई पास आउट सूड़न्ट अस्ट्रेलिया ली आ जाने है तो उनना ली भी गैप जस्टिफिकेशन देनी जुरूरी हो जोगी में चीज आन्दी है जीटी मैं पिछले जिदो अस्ट्रेलिया चुरू है उस तो बाद बहुत अजेंटा ने फाइलां लाई है कहीं आनिया रिफ्यूजल आई है जीटी जो है उसनों समझ जन्दी लोड है पिछले हाफते मैं दो स्टूडेंटनों मिलेया और रिफ्यूजल लेके आई एक रिफ्यूजल चे मैं नोडिस कीता वी उस रिफ्यूजल चे अमबैसी ने बड़ा क्लियर कट लिख्या होया है क्योंकि उन्हाने अस्ट्रेलिया मेलबन चे अपलाई कीता सी गया उस दे ब्रदर सिस्टर दो सिस्टर चे अस्ट्रेलिया गई इसतरा तुछ चोथे दन जाके अपना कोर्स अपनी युनिवर्स्टी चेंज कीती उथे ओठे वो देख गया उन्हाने साफ साफ मैंशन कीता है क्यों अड़े ब्रदर शिस्टर अस्ट्रेलिया गई इस तरीक नों गई इस कीता वी इथे वो पढ़ रहे हैं इस कोर्स च तेस असी नोटेस कीता है वी ओ उनने जो पढ़न दी इंटेंशन क्लियर नी कीती सानूनी लगदा वी तुसी वी एक जैनूरन स्टूडेंट हों वी तुसी वी ओनना दी तरह जाके एक साड़ी युनिवरस्टी ज कॉलेज जाके चेंज करोंगे सो अगर इस गल्दा कहनदा मतलब है कि तुसी मेलबन ही जाना सी बड़ किते ना किते तौडी परफाइल जो लीजबल सी किसे होर प्रविंस चा किसे होर कोर्स चा वदिया चा होर युनिवरस्टी चा हायर लेवल चा भी बहुत वदिया ग्राउंड लेवल ते तुसी उस परफाइल नू अपनी परजेंट कार सागदे से बड़ किते ना किते तुसी अपना मेलबन जान दा सुपना देख्या सी उनना ने तो इस कारके उनना दा वीजा रिफ्यूज होया बट मैं तो नू ए कहना चाहना है अगर तो अडी परफाइल तुसी अपनी चोईस लेके जानने हो भी पाई साब मेरा ब्रदर यहां सिस्टर मेलबन सिड्नी है मैंनू इथे ही जाना है बट दूसरे तरफ तो कंसल्टन तो अनू ए कहनदा है भी हांजी हो जेगा बट तौड़े वेच तौड़ी परफाइल किसे वेट कोर्स जयां किसे मारे क सब्सक्राइब हो सब्सक्राइब हांकरी ते लिमेंुट ऊड़े खीया से वीजा रिफ्यूस में ते gesch rhetor बट तौड़े हो गाए मेरा कोर्स किते में नू सही मिल रहा अगर तुसी इना चीजा नू छड़ाओंगे ता तो अड़ा वीजा लगन दे चांसिस वद सग देया तो एक चंगे कंसल्टन दा रोल जीटी क्लियर क्रॉंच बहुत माइने रखदा है तुसी साड़ी किसे भी ब्रांच जाओंगे ता देखोंगे तो अड़ी फाइल हमेशा हायर लेवल ते हायर कोर्स ली अपलाई किती है जान दी है कुछ कोर्स स्पेशलाइजेशन दिती जान दी है ओम ग्लोबल दा सक्सेस रेट भी इससे कारकी वदिया है क्योंकि आपा जे गल करिए मिस्टर सुमीत खन्ना मिस्टर मनप्रीत सिंग जो अस्ट्रेलिया ओफिस बैठ दे है न ओ देख दे है न एक एक परफाइल लूँ ते उस बच्चे दी परफाइल लूँ केड़ा कोर्स मिलेगा ते किते न दी जीटी इसली क्लियर हो जाएगी तुसी अगर अस्ट्रेलिया दा जुलाई इंटेक अपलाई करना है दो जार इकी पास आउटों प्लस टू दी गल कर दे हैं दो जार इकी पास आउट ने प्लस टू ओ स्टेट बोर्ड यहां सीबी एसी यहां आइसी एसी बोर्ड तो 60% ओवराल परसेंटेज है मेन अकेडमिक सब्जेक्ट तो ता तुसी अस्ट्रेलिया आजे भी जा सकते हों बट जे तुसी सोचया है भी असी जुलाई तो बाद जाना चौन दे हां ता तो अडेली मुश्क क्टिशनल अकाउंटिंग कीती 2019 चिए उस तो बाद उसने एक युनिवस्टी चेप लाई कीता ता युनिवर्स्टी दा नाम है सेंटर क्विंजलेंड उस युनिवर्स्टी चेंब एम्भ चेप्लाई कीता उस तो बाद उस दी रिफ्यूल आई रिफ्यूजल चे शाफ बच्चे ने किसे अजेंट दे कैन ते एक फेक एक्सपीरियंस बनाया उस वेच रिफ्यूजल मेंशन कीता हो यासी तुसी दोजार वी उन्नीच मास्टर आफ प्रफेशनल अकाउंटिंग कीती है इंडिया यानिकी एमकॉम कीती है सुरी मास्टर आफ कमर्स कीती है ते तुस अपनी कोई आईटियार नहीं लाई जो भी तुसी जॉब किती है कोई सेलरी स्लिप नहीं लाई सिर्फ ते सिर्फ अपना एक्सपीरियंस लेटर लाया है इस तो गलतों क्लियर होंदा है अस्ट्रेलीन अमबैसी इस टाइम सब कुछ नोटिस कर रही है किसे अजेंट्स दे चूठे ला रहां चे ए फासके ए ना सोचे हो भी साड़ा एक्सपीरियंस ओबना दूगा या साड़ा गैप पूरा करके साड़ा डिग्री डिपलोमा बनके साड़ा वीजा लाग जूगा ओ गल्ला आज तो तेन मिने पहला आन्यां खतम हो गिया यानि कि 2021 तो बाद दसंब करिए देखिए कि जीटी किसे नूँ क्लियर करना पता ही नहीं है वी कितना क्लियर हो नहीं है सो अस्ट्रेलिया ओ अगर किसे ने जाना सारिया चीजा नोटिस तुसी कार साकते हो कितना कि वीजा लगना है जीटी कितना क्लियर करौनी है जो मैं उस गल्थ हो नोटिस कीता वी अस्ट्रेलिया एक master of commerce करनवाला बच्चा जो अपनी रिटर्न नी पर रहा ते दूसरे अनुकित्दा गाइड करेगा वो उसने एक वी तुसी अपनी रिटर्ना पर हो तो उस गल तो क्लियर होंदा है वी अस्ट्रेलिया इंबसी इस टाइम बहुत स्ट्रिक्नस है ओधी ते प्लेखे विच ना रहा के वी तुसी दोहजार उन्नी पास आउट सी या ठारा पास आउट सी कोई डिग्री डिपलोमा बढ़के तो जाना चाऊंदे हो तो अडेली ये लास्ट मोग का है सो अस्ट्रेलिया तो मिस्टर सुमित खन्ना एं मानपरी सार तो अडी परफाइल नूं असेस कर देया है असेस्मेंट करके सानूं दस देया वी केड़ी कोर्स केड़ी युनिवर्स्टी च अपलाई किता जाना हो साड़े वीजा चांसेस वाद जानगे लेवल वन या टू या त्री वेच जित्थे वी मार्जी अपलाई करो अगर तो अडी परफाइल है तो अडा कोर्स वदिया है रेलेवेंट कोर्स है तुसी बैचलर डिग्री च जा रहे हो तो अडे 65 परसेंट नंबर ने तो अड सब्सक्राइब नहीं है तुसी टैंथ तो बाद गैप नहीं है या प्लस टू तो बाद गैप नहीं है तो अड़ा वीजा हरक युनिवर्स्टी च लाग सकता है चाहे लेवल थी चोवे चाहे लेवल टू चोवे चाहे वन चोवे ए नहीं देखो भी लेवल वन ची चाहे हो एडिलेड है चाहे हो मैलबन या सिड्नी या किसे वी अपने प्राधा प्रेफरेंस लेके ना चलो वी मेरा प्राधा ओथे है या मेरी प्राधा पधे है पहली चीज तुसी ए देखो वी मेरी परफाइल इस्बल किते है कुछ बंदेया ने विच मांच वे डाउट ही है अगर उथे जाके आगे आपां चेंज कर लें दे सी के कोर्स या युनिवर्सटी ओ भी बहुत जल्दी बंद हो रहे है अगर वीजा दी कंडिशन तुसी ब्रीच करोंगे ता तुसी तोड़ा वीजा कैंसल भी हो सकता है अज यह इंप्लीमेंट नहीं होया है है बट सोन चाया हो जाओगा जल्दी ही इंप्लीमेंट तो अगर चंगे कंसल्टन नो तुसी अपनी परफाइल दे रहे हो यानकी अपनी अडिमीशन अपना वीजा दा लिजबिल्टी करवा रहे हो तो अपना फ्यूचर दे रहे हो तो तुसी अगर दोजार उन्नी भी पास आउत हो अजे भी सोच रहे हो भी मेरा फलाने जंटने वीजा लवा देना है मेरा डिग्री डिपलोमा बना आके या मेरा गैप्च कोई सर्टिफिकेट बना के ता तुसी कार बैट चाओ अगर तुसी दोजार वी पास आउट हो दोजार ते ही ता अपनी ग्रेजुएशन पूरी कर लो अस्ट्रेलिया दी जाए यूके यहां फिर कैनडा चले जाओ बट किसे गल्त एजन्ट से कोले फास के ए ना सोचो भी मेरा वीजा लाग जाना है सर्फ एक अडमीशन करौनी ते वीजा लगाओना बहुत फार्क है अडमीशन चाहे तुसी पांज बैंड है चाहे साठे पांज बैंड है चाहे तुसी दोजार स्थारा प्लस टू चाहे तुसी दोजार थारा पास आउट हो तो अड़ी अडमीशन हो जूगी तो अड़ी फाइल हाई कमिशन वेच वी चली जाओगी बट किते ना किते आफ्टर ओल एंड ऑफ रा डे तो अन्नू रिफ्यूजल अड़ी सामना करना पहोगा इससे तरह अगर तुसी ग्रेजुएशन कीती है या मास्टर्स कीती है तो अड़ी को ले पड़ाईच गैप गया है तुसी दोजार स्तारा ठारा उन्नी वी की पास आउट हो बैचलर कीती है किसे वी स्ट्रीम कीती है तो अड़ी ओवराल अगर गैप दी जस्टिफिकेशन है वी की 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 तक जॉब जाब च की तो अड़ी को ले पुरूफ है तो अड़ी को ले आई टार सोनी चाहिए तो अड़ी को ले everything यानि कि तुसी जिथे वी जॉब किती है उस देर लेटर तो अड़ी को ले कागजपत्तर होने चाहिए सेलरी कैश भी आंदी है मेजर ली अपने पंजाब यहां हर्याना साइड बच्चे जो छोटियां लेवल दियां जॉप्स कर दे होना नी सेलरी काउंच नहीं भी आंदी ता ओदे वेच भी प्रॉब्लम नहीं है बट तो डिकोल जस्टिफिकेशन होए प्रॉपर उस कम वारे । हो दे नौलेज भी आसचीज़ बारे प्रॉपर नौलीज होने चाहि दिया प्रॉपपर थोड़े घंडऄ रिकॉर्ड्स होने चाहि दिया प्रॉपर थोडी को इमेल आईडी भी हो सकती हो ना दी डुमेन दी जो कि आपा गल करे जीमेल वाली नहीं चलूगी ते उन्हादे लैंड लाइन तो प्रॉपर उन्हादी वेरिफिकेशन होगी तो इसलिए ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट भी अस्ट्रेलिया अजे जा सकते है पट उन्हा प्रॉपर जस्टिफिकेशन होनी जरूरी है तो अस्ट्रेलिया जानवाले स्टूडेंट ली असी ओम ग्लोबल सेमिनार लेके आ रहे हैं पंदरा तरीक तो लेके अठारा तरीक तक जो की साड़े ऑफिसेस कीते जानगे जैस्वेस तुसी मिस्टर सुमीत खन्ना ते असी तो लोकेशन प्लस टाइमिंग जल्दी अपने फेस्बॉक शोशल मीडिया ते पेज ते यहां टीवी ते तो अनू देखनू मिल जानगी है तो अगर तुसी अस्ट्रेलिया जाना चौन्दे हो 2021 पास आउट हो साड़े किसे भी ब्रांच जाके तुसी अपनी फाइल दर्ज करा सकते हो यहां सनू कॉल कर सकते हो बन में एक सो काड़ बन में एक सो साड़ तन्वाद